Hey everyone, this is Chandni Dinani welcoming you to Magnet Brains and welcoming you to another video of our series जो कि है ग्रामर का जहरीला रिवीजन। तो भैया इसमें हम बात करने वाले हैं एक और टॉपिक की जहां हम फटाफट से रिवाइज कर लेंगे active and passive voice को कि एग्जैक्टली active से पैसिव में चेंज कैसे करते हैं। कुछ रूल्स आपको मैं बताने वाली हूँ, अगर नहीं पता है इस टॉपिक के बारे में कुछ भी तो सब कुछ सारी जानकारी आपको विद इन फ्यू मिनट्स अब मिल जाएगी। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं विद सर्टेन बेसिक रूल्स जो आपको हर जगह फॉलो करना है। तो ये रूल्स कहलाने वाले हैं भाई what to keep in mind to understand active and passive voice. आपको क्या एग्जैक्टली दिमाग में रखना है while you are converting a sentence from active to its passive form. ठीक है, सबसे पहले जो चीज आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि हर एक सेंटेंस में पता करो कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट क्या है, यानी कौन है जो वर्ब को परफॉर्म कर रहा है और किस पे ये वर्ब या एक्शन परफॉर्म किया जा रहा है। तो आपको सब्जेक्ट और वर्ब को पता करना है, rule number one. Second thing जो आपको दिमाग में रखनी है वो ये है, जैसे ही पता चल जाए ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट है, इसकी अदला बदली कर दो, यानी you need to interchange the subject with the object and object with the subject. तो सब्जेक्ट को शिफ्ट कर दो, ऑब्जेक्ट को शिफ्ट कर दो एक दूसरे की जगह पे, तो वो पैसिव में चेंज होंगे। थर्ड चीज जो आपको फॉलो करनी है वो ये है, you have to add by before the object of passive voice. यानी passive voice बन गया, आपने इंटरचेंज कर दिया, अब जो passive voice का ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट रहा होगा active का, राइट? तो उसके सामने आप क्या लगा दो, बाय लगा दो। फिर फोर्थ चीज जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है, कोई भी मेन वर्ब हो, कोई भी मेन वर्ब we one हो, we to हो, we one I N G हो, we three हो, कुछ भी हो, उसे हमेशा we three के फॉर्म में ही रखोगे। ठीक है, सो we three हमेशा आता है passive voice में। तो passive voice का कोई एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन आता है, सीधे देख लो वहां we three का इस्तेमाल हो रहा है या नहीं। और इस we three के सामने आपको इन फैमिलीज में से कुछ भी रखना है। जैसे अगर we one दिया हुआ है प्रेजेंट टेंस तो is M R में से कुछ भी रख देना, अगर पास्ट टेंस है तो वॉज वर रखना, अगर we one I N G है तो बीइंग रख देना, और अगर आपका we three पहले से दिया हुआ है, कोई परफेक्ट टेंस है तो फिर बीन रख देना। यानी कि we one होगा तो उस जगह पे is M R V three, अगर वहां पे पास्ट टेंस है तो वॉज वर we three, अगर we one I N G है तो बीइंग we three, और अगर परफेक्ट टेंस है तो बीन we three कर दोगे। क्लियर? ऑलराइट, चलो नेक्स्ट जो बात होगी वो होगी make the change of pronouns की, यानी सब्जेक्ट प्रोनाउन है तो ऑब्जेक्ट प्रोनाउन में चेंज कर देना and the vice versa. Clear? यानी कि आपको जैसे दिया हुआ है ही did the job, तो आप क्या करोगे, the job was did by him, है ना, वाज डन बाय हिम। क्योंकि did we to है, पास्ट है, तो आपने उसको वॉज वर में से किसी को चूज कर लिया। ठीक है, the job singular है, so the job was, V three बना दोगे डिड का done, so the job was done by, by क्या, बाय ही का प्रोनाउन हिम। तो ऐसे आपको चीजें ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट आप क्या करने वाले हो, आप फॉलो करने वाले हो कुछ स्ट्रक्चर्स, ठीक है। अब ये रटने की कोई जरूरत नहीं है, यूं समझ जाएगा आपको। क्लियर हो गया ना कि is am are, was were, being, been कहाँ रखना है और वी थ्री कहाँ रखना है। अब देखो कैसे समझ आता है। अगर कोई प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का स्ट्रक्चर होगा, subject V one S E S object होगा, राइट, ये तो पता है आपको। क्या करना है, वी वन की जगह इज एम आर को रखना है और वी वन को वी थ्री बना देना है, दैट्स इट, राइट। तो आपने क्या किया, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पता किया, इन दोनों को चेंज कर दिया, यहाँ पर बाय ऐड कर दिया, वी वन को इज एम आर बना दिया और आपने जो वी वन का मेन फॉर्म है उसको वी थ्री में चेंज कर दिया। तो ले दे के जो भी हमने अभी रूल्स पढ़े वो आपको सारे यहाँ पर अप्लाई करके स्ट्रक्चर बना लेना है, ठीक है। बाकी टेंसेस भी देख लो, कितनी फटाफट समझ लोगे। कंटिन्यूस टेंस दिया हुआ है, क्या करोगे भाई, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट इंटरचेंज, बाय आ जाएगा, वी वन I N G को बना दोगे वी थ्री और इज एम आर जो है वो वैसा का वैसा, इज एम आर को चेंज करने को मैंने नहीं बोला, मैंने बोला है कि जो भी I N G form है उस जगह बीइंग रख दो, तो ये ऐसी रहने वाला है, बीइंग वी थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो subject object by being V three. Next third जो है वो है आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। अब देखो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बाय रखा, वॉज हैज हैव वैसे ही रहने दो, उसको मत हाथ लगाओ, आप सिर्फ वी थ्री देख लो, वी थ्री है तो बीन आएगा, तो बीन वी थ्री, तो आपने यही किया, आपने बीन वी थ्री को यहाँ पर रख दिया। नेक्स्ट टेंस है आपका क्या, पास्ट इंडेफिनिट, वी टू है, क्या बन जाएगा, वॉज वर वी थ्री, अभी तो पढ़ा है, बाकी बाय और ये सब चीजें तो आपके लिए बच्चों जैसी अब हो ही गई होगी, क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं पास्ट कंटिन्यूअस की। कुछ नहीं, सब कुछ इंटरचेंज करो, यहाँ पर आईएनजी है तो बीइंग वी थ्री, तो was were being V three. Next आ जाता है आपके पास पास्ट परफेक्ट। अभी पास्ट परफेक्ट है तो हैड वी थ्री है, क्या करोगे भैया, हैड रहने दो, बीन वी थ्री कर दो, क्योंकि वी थ्री है तो उसकी जगह बीन तो आना ही है, तो बीन वी थ्री। नेक्स्ट है आपके पास फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, यहाँ पर दिया हुआ है विल शैल वी वन, तो वो तो वैसे ही रहने वाला है, बट क्योंकि हमें पता है कि विल शैल जो है उसके साथ वी वन लगता है और इज एम आर तो लगा नहीं सकते, तो हमेशा जैसे टेंस में करते आए वही करेंगे, बी को खुद रख देंगे, तो क्या हो जाएगा, will shall be V three, clear. Next आते हैं फ्यूचर परफेक्ट पे, तो क्या करोगे भाई, परफेक्ट है तो वी थ्री है तो बीन वी थ्री कर दोगे, तो नॉर्मल स्ट्रक्चर वहां बना दोगे आप बीन वी थ्री, डन। तो सारे टेंसेस क्लियर हो गए कैसे करना होता है एक्टिव से पैसिव में चेंज। देन आ जाते हैं हम कि अगर कोई मॉडल आ गया तो क्या करोगे। अरे कुछ नहीं, मॉडल का एक बेसिक रूल है कि मॉडल्स हमेशा वी वन को यूज करते हैं, तो वी वन की जगह बी रख दो। सो सब्जेक्ट मॉडल वी वन क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट गया, सब्जेक्ट गया, बाय आ गया और यहाँ वी वन की जगह आ जाएगा be V three. So can है तो क्या हो जाएगा, can be done, clear, okay done. Next आते हैं आपका लास्ट जो कि है इंटेरोगेटिव। अगर डब्ल्यू एच वाले वर्ड्स आए और उसमें पैसिव में चेंज करना हो तो क्या करेंगे, रिपोर्टेड और पैसिव को अलग अलग रखना प्लीज रिक्वेस्ट है, नहीं तो पूरे क्वेश्चन की बारह बजा के आ जाओगे, ठीक है। सो यहाँ पर अगर डब्ल्यू एच क्वेश्चन दिखता है एक्टिव में तो पैसिव में चेंज करने के लिए सबसे पहले डब्ल्यू एच को वहीं के वहीं रखे रहने देना।
डब्ल्यू एच वर्ड जो है वो वैसे ही रहते हैं, बस हुम और हु चेंज हो जाता है। जैसे अगर W H word what, when, which, why है तो उसको एज इट इज रखना, बट अगर वो हु है तो उसको बाय हुम कर देना, और अगर वहां हुम है तो उसको हु कर देना। बस ये चीज ध्यान में रखनी है। The rest of the sentence is change according to the passive voice rules जो अभी तक हमने पढ़े हैं। तो प्रोनाउन का रूल चेंज करना, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को इंटरचेंज करना, बाय लगाना, टेंस में सारे चेंजेस करना, दैट इज जो भी वी वन है तो इज एम आर जो भी वी थ्री हो जाएगा, अगर वहां पर वी थ्री है तो बीन वी थ्री हो जाएगा, अगर पास्ट टेंस है तो वॉज वर वी थ्री हो जाएगा, अगर आई एन जी है तो बीइंग वी थ्री हो जाएगा, और फ्यूचर में आपका वी वन है तो बी आ जाएगा, बी ई और बी वी थ्री हो जाएगा। डन। सो इस तरीके से यही सारे रूल्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं एक्टिव से पैसिव में जाने के लिए। तो विद इन फ्यू मिनट्स पूरा रिविजन हो गया है। अब जितने हो सकते हैं उतने क्वेश्चन सॉल्व करने लगो ताकि आप एक्टिव पैसिव में रॉक कर पाए in your exams. Clear? All right. So with this we are done with this discussion, but we will be very very soon going to meet in the next video with the next topic. Till then, take care of yourself. Thank you so much for watching. Bye.